नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में तीन सबसे बड़ी अपडेट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लेंगे। lt grade शिक्षक भर्ती में समकक्ष अर्हता विवाद को लेकर समाधान पर लेकर अपडेट है। वहीं पर पुरानी भर्ती में संशोधन का कार्य में आयोग इतना व्यस्त है कि नई भर्ती यहाँ पर अटक चुकी है और नई भर्ती में सरकार को हाई कोर्ट के माध्यम से छूट भी मिल चुकी है। अब क्या छूट है, कैसे क्या होने वाला है, पूरी अपडेट देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं lt grade नई शिक्षक भर्ती पर। lt grade अभ्यर्थियों ने समकक्ष अर्हता का समाधान, जी हाँ, राजकीय माध्यमिक विद्यालयों के लिए मुख्यमंत्री ने 18 दिसंबर को चयनित तेरह सौ पंचानवे प्रवक्ता एवं सहायक अध्यापक को नियुक्ति पत्र तो सौंप दिया, उनका पदस्थापन भी कर दिया, लेकिन इसके बावजूद विद्यालयों में पद अभी भी रिक्त पड़े हैं। निदेशालय ने रिक्त पदों के सापेक्ष अद्यतन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को पहले भी भेजा था, लेकिन विशेष रूप से एलटी के कई विषयों में समकक्ष अर्हता विवाद के कारण अधियाचन वापस कर दिया गया था। उसके बाद से अभ्यर्थी समकक्ष अर्हता विवाद का समाधान मांग रहे हैं, लेकिन शासन स्तर से, आयोग स्तर से समकक्ष अर्हता का विवाद नहीं समाप्त हो पा रहा है। और यही कारण है कि उत्तर प्रदेश में नई lt grade शिक्षक भर्ती, जो कि लगभग 9000 से ज़्यादा पदों पर होनी है, वो लगातार रुकी हुई है और लगातार अधिकारियों के माध्यम से, शासन के माध्यम से इस पर लापरवाही देखने को मिल रही है और भर्ती प्रक्रिया में लेट लतीफ़ी हो रही है। इसके बाद अपडेट आ रही है प्रिंसिपल भर्ती यानी assistant professor भर्ती। जी हाँ, अभी आपने देखा होगा कि assistant professor विज्ञापन संख्या 50 आया था, उसके परिणाम में कुछ गड़बड़ियां थी, इस कारण से हाई कोर्ट ने आदेश दिया था कि उस परिणाम को आप संशोधन करिए और संशोधन करके जारी करिए। तो आयोग उसी परिणाम को संशोधन करने में व्यस्त हो गया, लेकिन आयोग ने एक और भर्ती निकाली थी assistant professor की विज्ञापन संख्या इक्यावन, जो कि 1017 पदों पर होनी है। अब उस भर्ती की प्रक्रिया को पूरी तरह से अटका दिया गया। जी हाँ, लगातार उस भर्ती में फॉर्म भरे हुए छात्र अभ्यर्थी assistant professor भर्ती की लिखित परीक्षा तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आयोग के माध्यम से कुछ भी अभी तक निर्णय नहीं लिया गया है और ना ही जानकारी देखने को मिल रही है कि कब तक इस पर आगे की प्रक्रिया होगी। लगभग एक लाख से ज्यादा अभ्यर्थियों ने इसमें आवेदन किया है और बीते महीनों से अपनी लिखित परीक्षा की तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे हैं और आयोग से मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द परीक्षा तिथि की घोषणा की जाए ताकि जो छात्र हैं वो तैयारियों में तेजी ला सके और परीक्षा देने के साथ अपना चयन सुनिश्चित कर सकें। फिलहाल अगली अपडेट आ चुकी है उत्तर प्रदेश से ही, जहां खेल प्रशिक्षकों की भर्ती में सरकार को नई नीति लागू करने की छूट मिल चुकी है। जी हां, हाई कोर्ट ने अंशकालिक खेल प्रशिक्षकों की याचिका पर यह आदेश दिया है और यह आदेश इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ की तरफ से खेल प्रशिक्षकों की भर्ती के मामले में राज्य सरकार को 21 दिसंबर 2020 की नीति लागू करने की छूट दे दी गई है। इसके तहत जेम पोर्टल के माध्यम से खेल प्रशिक्षकों को अब नियुक्त किया जाएगा।
और ये आदेश न्यायमूर्ति आलोक माथुर जी की पीठ ने दी है बहुत सारे याचिकाओं के उस पर। तो ये अच्छी अपडेट है कि अब प्रक्रिया कम से कम नई नीति के अनुसार ही लेकिन शुरू होगी और कुछ खेल प्रशिक्षकों की यहाँ पर नियुक्ति हो सकेगी। तो ये कुछ अहम खबरें थी अलग से। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।